Good evening student, आज की क्लास में मैं बात करने जा रहा हूं फिर से chapter haloalkane and haloarene की। इसमें मैं आज आपको बताऊंगा nucleophilic substitution reaction on haloarene. Haloarenes का मतलब हेलोबेंजीन या एरिल हैलाइड। इस पे न्यूक्लियोफिलिक substitution रिएक्शन हमें करानी है। करना कुछ नहीं है, न्यूक्लियोफाइल रहेगा, हेलोबेंजीन का हेलोजन रहेगा, हेलोजन को रिप्लेस करना है न्यूक्लियोफाइल से, that is called nucleophilic substitution reaction. ठीक है, कुछ बातें मैं बता दूं फिर हम इस पे क्वेश्चन पे आते हैं। जैसे हेलो एल्केन जो होता है, हेलो एल्केन में हेलोजन को न्यूक्लियोफाइल से आप सब्स्टिट्यूट करते हैं, हेलोबेंजीन में भी आप हेलोजन को न्यूक्लियोफाइल से सब्स्टिट्यूट करेंगे, सेम चीज है। बट हेलोबेंजीन, हेलो एल्केन से हेलोजन को सब्स्टिट्यूट करना आसान होता है क्योंकि वहां पे हेलोजन और कार्बन के बीच में किसी तरह का कोई double bond, partial double bond character नहीं होता है। जबकि अगर हम हेलोबेंजीन में बात करें तो हेलोबेंजीन में कार्बन और हेलोजन के बीच में पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर होता है due to resonance phenomena. That's why C X bond stronger हो जाता है और न्यूक्लियोफाइल से इसको रिप्लेस करना under normal condition is difficult. So we require the drastic condition, means higher temperature. या तो आप टेम्परेचर बढ़ा के रिएक्शन कर सकते हैं। दूसरा तरीका यह है कि हेलोजन जिस पोजीशन पे जुड़ी है बेंजीन में उसके ऑर्थो या पैरा पोजीशन पर, फिर से सुने, हेलोजन जिस पोजीशन पे जुड़ी है बेंजीन के उसके ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जुड़ा हुआ है, अटैच्ड है, तो रिएक्शन न्यूक्लियोफाइल के प्रेजेंस में न्यूक्लियोफिलिक substitution रिएक्शन हो जाएगी। ठीक है, तो अब मैं अब बात करता हूं iit 2021 में आया हुआ क्वेश्चन है, वन और more than one correct type वाला। रिएक्टेंट दिया है Q, P H S N A, familiar है आप लोग, ये न्यूक्लियोफाइल है। इस न्यूक्लियोफाइल को जाहिर सी बात है कि आपको इसके अकॉर्डिंगली ये ऑप्शन दिए हुए हैं और इससे ये प्रोडक्ट बना हुआ है। तो ये न्यूक्लियोफाइल जो है ये हेलोजन को एक्सचेंज करेगा, ये हेलोजन को एक्सचेंज करेगा, न्यूक्लियोफिलिक substitution रिएक्शन हो जाएगी। ध्यान से देखिए, मेजर प्रोडक्ट जो बना है उसके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन दी गई है। Gives positive Carius test on treatment with sodium peroxide followed by addition of barium chloride. तो कैरियस टेस्ट कौन देता है? हेलोजन सल्फर। ठीक, यहां पे ये सल्फर देगा क्योंकि BaCl2 से प्रेसिपिटेट बनता है BaSO4, barium sulphate. ठीक है, हेलोजन के लिए आप AgNO3 use करते हैं। ठीक है, वो हमारा एक अलग से पार्ट है। हमें आइडिया लग गया कि सल्फर होना चाहिए प्रोडक्ट के अंदर, राइट। अब चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं। Just I told you, halogen हेलोजन को न्यूक्लियोफाइल सब्स्टिट्यूट करेगा और यहां पे वो हेलोजन सब्स्टिट्यूट होगी जिसके ऑर्थो पैरा पोजीशन पे electron withdrawing group like NO2, cyanide वगैरह जुड़ा हो। तो ध्यान से देखिए, ये हेलोबेंजीन है, lone pair single bond double double bond character आ रहा है, इसलिए या तो हाई टेम्परेचर रिक्वायर होगा या फिर electron withdrawing group ortho para पे हो। यहाँ भी ये भी हेलोबेंजीन, ये भी हेलोबेंजीन है, डायरेक्टली जो बेंजीन से हेलोजन अटैच्ड है वो हेलोबेंजीन, ये डायरेक्टली अटैच नहीं है, ये हेलो एल्केन वाला सेगमेंट हो गया। तो ये न्यूक्लियोफाइल्स है, तो चाहे आपका ऑर्थोपेरा पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हो या ना हो, न्यूक्लियोफाइल से तो ये वैसे ही सब्स्टिट्यूट हो जाएगा। मतलब एक डी ऑप्शन तो हमारा श्योरली आना है कि ये सब्स्टिट्यूशन होगा, मतलब ये रिएक्शन शो करेगा। इसकी बात करते हैं, ए पर आते हैं, ए पर आते हैं, हेलोबेंजीन है, हेलोबेंजीन है, यस। ऑर्थोपेरा पे क्या हमारे विड्रॉइंग ग्रुप है, यस यस, ये रिएक्शन हो जाएगी, ए ऑप्शन हो गया। डी हम पहले ही लगा चुके। बी की बात करें तो बी में अगर हम देखें तो हेलोजन के ऑर्थो पोजीशन पे कोई ग्रुप नहीं है, पैरा पे कोई नहीं है, मतलब ये रिएक्शन नहीं होगी। वेदर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगे हुए हैं उससे हमें मतलब नहीं है, but it should be placed at ortho और पैरा पोजीशन, दैट्स वाई ये रिएक्शन नहीं होगी, ये ऑप्शन नहीं होगा। जब रिएक्शन नहीं होगी तो आगे की बात करना बेकार है। इसमें रिएक्शन होगी किससे, ये हेलोजन सब्स्टिट्यूट किससे होगा, सल्फर से होगा। प्रोडक्ट में सल्फर आएगा, जब आप इससे ट्रीट करेंगे तो परोक्साइड से, तो ये जो सल्फर इसके अंदर आएगी वो सल्फर आपका सल्फ्यूरिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगी और फिर वो BaCl2 के साथ में क्या हो जाएगा उसका, बोलो प्रेसिपिटेट बन जाएगा BaSO4। सी ऑप्शन को देखें, सी ऑप्शन में क्या होगा, यहां भी डबल बॉन्ड कैरेक्टर है, बट ये ऑर्थो पे और पेरा पे कोई विड्रॉइंग ग्रुप नहीं है, तो ये भी नहीं देगा। मींस आंसर क्या होगा, ए एंड डी। ठीक है, तो फिर से बोल रहा हूं कि हमें सिर्फ और सिर्फ हेलोजन को रिप्लेस करना है न्यूक्लियोफाइल से, किसमें, बेंजीन, बेंजीन हेलोबेंजीन में, और हेलोजन के ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप मस्ट होना चाहिए। ऑर्थो पे हो ओनली हो जाएगी, ऑर्थो पैरा पे हो बहुत अच्छा है, सिर्फ पैरा पे हो तो भी हो जाएगी, और तीनों पे हो, दो ऑर्थो पोजीशन और एक पैरा पे, तो well and good. One more thing, इसमें अगर बात करें, वैसे यहाँ पे कुछ दिया नहीं है कि ये मैकेनिज्म जो होती है ये मैकेनिज्म फॉलो करती है S N A E. What is the meaning of S N A E? S N A E का मतलब क्या है, nucleophilic substitution reaction, addition elimination. मतलब फर्स्ट स्टेप में एडिशन होता है, जहां पे हेलोजन जुड़ा उस कार्बन पे पहले एडिशन होता है इस न्यूक्लियोफाइल का, राइट, और बनता है आपका एरेनियम आयन, ठीक है ना, नेगेटिव चार्ज आ जाता है। और सेकंड स्टेप में हेलोजन का एलिमिनेशन होता है। फर्स्ट स्टेप में न्यूक्लियोफाइल का addition on this carbon, second step में हेलोजन का एलिमिनेशन होता है। इसलिए न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कैसे फॉलो हो रही है, पहले एडिशन हो रहा है देन एलिमिनेशन हो रहा है, ठीक है। तो इसका नाम है, आप याद रखेंगे, nucleophilic substitution reaction followed by addition elimination reaction, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही, आगे भी हम इसी तरह के iit advance के क्वेश्चन करेंगे अलग अलग पैटर्न वाले, ठीक है। All the best, thank you.